क्योंकि उसको हम इतना प्रेक्टिस पहले ही गरा देते हैं कि एक्जाम में लोज का काम है इसलिए वो एक्जाम में बैस्ट कर पाता है और उनकी गाइडेंस से ही मुझे बहुत इंपोर्टेंट चीजे सीखनों के मिली और मैं अपना स्लेक्शन शिक्षक भरती में ले पाए आपने मालूम होता कि मैं कौन सी कोचिंक जोईन करूँ परिक्षा की तयारी करूँ क्योंकि आजकल competition का जमाना है competition qualify होने के बाद में ही आपको सरकारी नोकरी मिलती है इसमें बच्चा जो है भ्रम जाल में फैल जाता है लेकिन आपको शायद नहीं पता होगा कि अपने शहर में एक ऐसा स्थान है एक ऐसी coaching है जिसके बच्चे पूर दोस्तों आखिर क्या खास बात है कि यहां के बच्चे लगातार qualify करके परिक्षा में शामिल होके परिक्षा को पास कर रहे हैं और सरकारी नोकरी को पा रहे हैं और हासिल कर रहे हैं तो इसकी वजह क्या है इनमें क्या खास बात है किस तरीके से यह conduct करते हैं आईए मैं मिल बाता हूँ शहर का मंडल का माना हुआ नाम जिसका नाम है परिक्षा गुरू तो आए दोस्तों मैं मिल बाता हूँ यहां के जो कोचिंग संचालक महोदय है उनसे मैं आपको मिलबाने ले चलता हूँ आपके नाम क्या है सर अजे आपका स्वागत है बरेली मिरर में जैसे कि मैंने देखा है और सुना है कि आपकी जो कोचिंग है वरिक परिक्षा गुरू पूरे मंडल में बहुत ही अच्छा इस्थान है इसका बहुत जाना पहचाना नाम है आखिर जो वजह क्या यहां पर कैस किसी कैसी पढ़ाई होती है और कौन को से बच्चे स्वाग में क्या वर्क होता है वो जानने के लिए हमारे टीम आपके पास में आई है सर तो आप मैं किस से मिलवाना चाहते हैं आप सर मैं आपकी जो परिक्षा गुरू है यहां का जो कंडिशन है पूरी इस में पूरा ज से किस तरह के से आथ तैयारी कर बाथ हो वह सारी तैयारियां मैं एक बार अपने दर्शक लोगों को दिखा रहें दिखा देना चाहता हूँस वह प्लकुल मैं आपको दिखांगा ने के सख्चा है यह बनाते हैं तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया जिए मैं आपको classroom के अंदर ले चलता हूं और महां की जो पढ़ा ही और यहां की ट्यूटर जो पढ़ा रहे हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह के से पढ़ा होती है आये मेरे साथ में बने रहेगा हमारे बरेली के दर्शक लोग मैं classroom के अंदर आ चुगा हूं यहां पर social distancing के तहीं सभी बच्के बैठे हुए हैं और वखुबी यहां पे हमारे जो सर हैं, वहां पे सर बच्चों को ट्यूट कर रहे हैं, पढ़ा रहे हैं तो हलो सर स्वागत आपका बड़ेली में मिल में मैं आपके कहना में सर दी दी मौरेल जी मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि यह जो आपना बैस लगा हुआ यहां पर मेल फिमिया सभी लोग बैठे हुए सोसल डिस्टंसिंग के तहट में आप भी आप जो है किस सब्जेक्ट की के लिए क्या पढ़ा रहा है इनके लिए हिंदी पढ़ा रहा हूं को दिके जो मैं हिंदी पढ़ाता हूं बरेली में को कि करके आते हैं तो हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हमारी राष्ट करने जा रहे हैं आज मैं इनको टॉपिक जो स्टार्ट कर रहा हूं वह है विशेशन ठीक है तो जो इनके पेपर में बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है जो आता है क्योंकि मैं जो रैगुलर क्लास में ज सीखना चाहेंगे मैं एक शब्द में आप से पूछना चाहूंगा कि विशेशन है इसका विशेश क्या है नि're the ladies कि जी हो संगया और स्रम नाम की विशेश न नहीं है वह वह बहुत बड़ि较एं दोस्तों देखिए जिसा कि हमारे सब्सक्राने आपं लोगों बताया और ह आपका स्वागत है आपका श्रमा कितने दिन से अपने ये परिक्षा ग्रू जोईन किया है और आप किस की तेयारी कर रही है आपने के लिए अधर सुपरटेका ल स्टार्ट बहुत अश्ची बात है और मैं आपको रूबरू कराऊंगा हालो मैम आपका क्या नाम है अब आप ने कितने दिन पहले यह किस की तैरी कर रही है सर मेंको भी आप ड़ी दस दिन ही हुए हैं और होट बढ़ बढ़िया बहुत बढ़िया है हमस्कार आपके स्वागत है आप बरेली मिलर में आपने किस दिन कितने समय से ये coaching जोईन किये और आप क्या सीख रहे हैं आपे सर सब मैंने दो नवममर से ये बैच जोईन किया है और मैं TED सीटेट के लिए जोईन किया है तो उसी की तयारी करना है बहुत अच्छा बहुत बढ़ी है जैसे कि दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर बच्चे टेट, सुपर टेट, उत्रप्रदेश पुलिस सेबा, लेकपाल तमान प्रकार की जो जोब होती हैं उसके तयारी हैं यहाँ पर कर रहे हैं लगातार अभी हाली में मैंने देखा गया था कि मैंने सुना था कि 79,000 सिक्षक भरतियों का जो है रिजल्ट आया है तो मैं पूछ रहा हूँ कि उस परिक्षा में आपके हां कि कितने बच्चे क्वालिफाइव हुए हैं ऐसा हमारे दर्शक लोग हैं बरेली के पूरे मंद्रिल के देख रहे हैं उनको सरा बताईएगा तो ऐसे ही कुछ छात्रों से मैं आज आपको मिलवाना चाहूंगा जो अपने जॉइनिंग लेटर के साथ में मौजूद है और आपको बताएंगे कि अपना अनुभा पताएंगे आप किस डिपार्टमेंट में पहुचे हैं यहां से पास आउट करके आप जो है देश की शेवा कर रहे हैं तो आपको कौन सा विभाग मिला है आपने किस में मेरत की सर यह बताईएगा पर मुझे एक्चुली बेसिक सिक्षा बिभाग मिला है एजा असिस्टेंट टीचर के पत पर मुझे अपन दिया गया है और मैं बहुत खुस हूँ इस बात से कि मुझे देश की सेवा करने का मौका मिलेगा नौन आहल बच्चों का जो भविस है उसको सवानने का मौका मिल मारा सेलेक्षन है बेसे सिक्षा बिभाग में हुआ है और यहां के जो डारेक्टर है जैसे कि सब को पता है कि तीन डारेक्टर है अगर मैंने पर तिर्दियत के उपादी का हूँ तो साहित कम नी होगा मैंने बेसिक सिक्षा बिभाग में असिस्टेंट टीचर के लिएपाइट के हूँ हूँ और यहां जो भी सीखा है सब इसुटिकर्स का मुझे गाइडेंस बहुत अच्छा मिला है इनके सानिद्दे में मुझे सिक्षा बिभाग मिला मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता परिख्षागुरु को बहुत बहुत दन्यवाद करता हूँ मैं बेसिक शिक्षवगाग में सायक अध्यापक के प्रकार रहत हूँ और मैंने परिख्षागुरु को जैसे ही जॉइन किया था तब ही से मैं अपने सारी faculty members से guidance लेता रहा था और उनकी guidance से ही मुझे बहुत important चीज़े सीखनों के मिली और मैं अपना selection शिक्षक भरती में ले पाया इनके पास में इनका appointment letter भी है कोई रामपूर में है कोई बरिली में है कोई रामपूर मतलब अलग लग शेहरों में कारीरत है और इनका बहुत अच्छा लग है कि ये लोग जो है बरिली में परिक्षा गुरू से पास आउट है जैसे का सर मैंने सुना कि आपकी हैं से बच्चे जो है अपना future बनाती है और बहुती तादात में जादा का selection हुआ है तो सर कौन कौन सी competition आप तयार करवाते हो है फिर कौन कौन से सरकारी जो है उनकी तयारियां आप करवाते हो इनके बारे में कुछ बताएं सर आपके पास में कोई बच्चे आता है किसी वरकारों मालो स्टेट लेविल की कुई मनें के डिगे लिए तो आपके पास में आया तो आपके आपके पास पे उसके लिए कौन को शेल से而प्शण कोई और हे क्या सबस्क्रवाइब कंगे के बिरुकत आता है कि अगुंत टी निचक है xe सर बाद लिए सबिस्ट का हम लोग लाइफ कर दिया का बहुत है कि कॉपिशिशन असको बहुत ज्यादा हाई हो चुका है तो वह सकता है कि फस्ट टाइम मैं अपका क्लिर नहीं हो पाई है थिके ना सेकंड टाइम अग्जाम लिए अप्ट अमें घूर करें गया तो बहुत सब्सक्तव इसे भी होते हैं कि एक दो नंबर के कारण को लो रूब जाता है तो उन लोग की दिमांड रहती है अगर हमारा स्लेक्शन नहीं होगा या नहीं होगा देन हम क्या करेंगे हमें दुवारा क्लासे कैसे मिलेंगी ठीक यह भी कोश्चन का होता है जर रहनी तो बेसिकली फोर्ट किसी और कोश्चिन में जाता है वहाँ पर फोकस्स बात का होता है कि दिए और काम हो गया चुप्ती हो गई और बच्चा बस दी मोटिव विट नो के चला जाता है यह तो बहुत तफ लग रहा है को कोश्चन पर से बदाने का तरीका है वो इतना इसी मैतल प्राता है टीच आपने दो क्या बैसिक ट्रिक्स कानी है क्योंकि एग्जाम को क्रेक्ट करने के लिए त्रिक्स का होना भूँना बहुत ज़लुडी है तो आपको कम टाइम में कृश्चन दो प्रिक्स साथ में बेस्ट फेक्लिटी आपको पड़ाती है अगर आप देखे तो आपने अगर ध्यान दिया हो तो हमारे बैनर का भी देखे, मोटिव हमारे का है, हमारे जो मोटो लिखा हुआ है, लोगो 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 लिखा प्रविसेस हमारी मैग्जीन्स ठीक हमारी टेस्ट पेपर अच्छा एक चीज़ मैं और जोड़ देता हूं कि आज कर एक्जाम हुआ है ओलाइं मैक्सिमम एक्जाम जो ओलाइं जो रहे है जी चिक है तो हम लोग इस्टुरेंट्स को ओलाइं ओलाइं मोड में भी और यहां पर कुछ बच्चे ऐसे बहुत हो जो बहुत ही सबस्दार और बहुत ही ज़्यादे बिलेंट होंगे बट उनके पास बसार फाइनल से कंडिशन होती है अक्सर देखा गया है तो इन ऐसे बच्चों के लिए आपके बच्चों के लिए आपको लगातार देख रहे हैं और भी पूरे शेहर की जंता आपको देख रही लगातार तो अगर हमारे जो बरेली मिरर के माध्यम से आपके बास में कोई आता है कोई स्टूरेंटस आता है मेल या फीमेल तो उनके लिए आप सर कौन सा मेशेज देना चाहेंगे सर ये बताएगा अगर आपकी दरफ से कोई आता है तो हम उन लोगों को यह जो मैघ्जीन हमारी आती है ये करेंडर पैस की मेघ्जी हम हर इस्ट्वेंट को देते हैं हमारे जो पढ़ रहा होता है उस हर इस्ट्वेंट को यह मंतली मेगजिन हमेशा मिलती है तो जो भी इस्ट्वेंट आता है आपके बरेली मिलका चैनल देखने के बाद में वह हमारे जोइन करता है नहीं करता है वह बात नहीं है लेकिन यह व फ्री ओप लास वो क्लास भी अटेंड कर सकता है। तो आप भी बगैर जिजक बगैर बे रोक टोक यहाँ पे चले आईए और अपना केरियर बनाईए और इसी के साथ देखते रहिएगा तब बरेली मिरर थैंक यू